Hello, good morning students. आज मैं आप लोगों को क्लास फिफ्थ का साइंस पढ़ाऊंगा। Science class fifth, what the body is made of, हमारा बॉडी किस चीज़ से मिलकर बना होता है। देखिए, हम लोग लिविंग थिंग्स हैं और लिविंग थिंग्स चाहे हम हों, चाहे प्लांट्स हों, चाहे अदर एनिमल्स हो, हमारा बॉडी एक स्मॉलेस्ट यूनिट जिसे हम cell कहते हैं, cell, cell से मिलकर बना है। Cell क्या है? Cell is the smallest structural and functional unit of living things. Cell is the cell is the structural smallest structural and functional unit of living beings. तो जो लिविंग थिंग्स है उस लिविंग थिंग्स के स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट है यह। और 1665 में रॉबर्ट हुक ने इसकी खोज की थी। उन्होंने प्लांट के कार्क cell में देखा, प्लांट के cell में प्लांट का जो आउटर कवरिंग होता है जिसे हम कार्क कहते हैं, और उस कार्क का उन्होंने थिन स्लाइस किया और अपने ही द्वारा बनाए गए माइक्रोस्कोप के नीचे देखा तो हनीकम्ब जैसा स्ट्रक्चर उन्हें दिखाई दिया। हनीकम्ब, हनीकम्ब ऐसा होता है और इन्हीं का नाम उन्होंने cell रखा। तो ये हमारे बॉडी में भी, प्लांट्स के बॉडी में भी, एनिमल्स के बॉडी में भी, जितने लिविंग थिंग्स हैं सभी के बॉडी में प्रेजेंट होता है ये। जैसे हम ओनियन पील यानी कि प्लांट की स्किन का देखें, ओनियन पील यानी प्लांट के स्किन का देखें अगर स्ट्रक्चर, तो इस तरह से हमें दिखाई देता है।
ये है onion skin cell, skin of plant, जो कि cell है एक। और हम अगर अपने चिक का cell देखें, चिक मीन्स गाल के अंदर के स्किन का अगर हम cell देखें तो उसका स्ट्रक्चर हमें इस तरह से दिखाई देगा। यह cell में न्यूक्लियस होते हैं, ये इसका न्यूक्लियस है, तो यह चिक cell है। इसके अलावा बहुत से ऐसे cell हैं होते हैं जो माइक्रोस्कोपिक होते हैं, जैसे बैक्टीरिया है, फंगस है। तो बैक्टीरिया, अमीबा, ये माइक्रोस्कोपिक होते हैं, यानी कि इनका बॉडी जो है सिंगल cell से मिलकर बना होता है। इसे हम इतने छोटे होते हैं कि इन्हें हम नेक्ड आई से नहीं देख सकते हैं, इन्हें हम माइक्रोस्कोप की सहायता से ही देखते हैं। तो इसके अलावा भी और है, ब्लड cell जैसे है। देखिए ये ब्लड cell है, ब्लड cell ये हमारे बॉडी में प्रेजेंट होता है, जो कि ऑक्सीजन को कैरी कराता है। ऑक्सीजन हमारे बॉडी में, पूरे बॉडी में ऑक्सीजन को ले जाता है। और ये देखिए ये नर्व cell है, नर्व cell, ये नर्व cell हमारे बॉडी का सबसे लंबा, लार्जेस्ट, लॉन्गेस्ट cell है, लॉन्गेस्ट cell नर्व cell है, जो कि इस तरह से हमारे पूरे बॉडी में फैला रहता है और यह मैसेज को कैरी कराता है, यह मैसेज को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाता है। देखिए <clears throat> cell, cell से मिलकर बनता है tissue. Group of cell is called tissue. Tissue क्या है? Group of cell which is similar in structure and function जो स्ट्रक्चर में और फंक्शन में एक समान होते हैं और ये सेल्स के ग्रुप होते हैं वो tissue कहा जाता है। जैसे skin tissue, muscles tissue and bone tissue. Skin tissue हमारा पूरा बॉडी कवर्ड है स्किन से, वो क्या है, ग्रुप ऑफ cell है, क्योंकि हमारा बॉडी cell से मिलकर बना है, तो पूरा स्किन जो होता है वह एक tissue हो गया, स्किन tissue. मसल्स tissue, हमारा बॉडी मसल से भी मिलकर बना है, बोन से मिलकर बना है, तो मसल्स क्या है, एक मसल, मसल्स tissue है और बोन भी एक बोन tissue है। थोड़ा इसका स्ट्रक्चर हम लोग देख लेते हैं। <clears throat> स्किन cell का, ये स्किन cell है, ये हमारे पूरे स्किन में इस तरह से फैला होता है स्किन cell. मसल cell, ये मसल cell है, और इसके बाद बोन cell, ये देखिए ये बोन cell है, ये हमारे बोन में प्रेजेंट होता है। Bone cell, bone cell, muscle cell. तो ये हमारे cell का एग्जाम्पल हो गया, tissue का एग्जाम्पल हो गया। तो स्किन सेल्स यानी skin tissue and muscle tissue and bone tissue. इसके बाद cell से tissue बनता है और tissue के बाद आता है ऑर्गन। Cell हाँ, जो हमारे बॉडी का स्मॉलेस्ट यूनिट है उसका ग्रुप tissue कहा जाता है और group of tissue is called organ. Organ क्या है? Group of tissue Group of tissue is called organ. Group of tissue को हम आर्गन कहते हैं। जैसे एग्जांपल के रूप में जैसे हार्ट है, हार्ट एक आर्गन है और ये आर्गन tissue से मिलकर बना होता है। हार्ट क्या होता है? Skin tissue and muscle tissue से मिलकर बना होता है। Skin tissue and muscles tissue. Heart के अलावा हमारे आर्गन बहुत से हैं, जैसे आप लोग देख रहे हैं हैंड है, लेग्स है। तो हैंड और लेग्स किससे मिलकर बना है? बोन से, बोन cell से, बोन tissue से, मसल tissue से। तो सभी पार्ट, बहुत सारे पार्ट हैं हमारे बॉडी में, आर्गन बहुत सारे हैं, जैसा आप देख रहे हो नोज, आई, ईयर, टंग, ये सभी आर्गन है। तो ये आर्गन हो गया जो ग्रुप ऑफ tissue. इसके अलावा जब आर्गन मिलकर बनते हैं तो हो जाता है organ system. Organ system means group of organ. Group of organ is called organ system. तो जो organ system होता है वो डिफरेंट आर्गन से मिलकर बना होता है। जैसे सिस्टम बहुत है, जैसे मान लेते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम है, एक्सक्रीटरी सिस्टम है, सर्कुलेटरी सिस्टम है। अब मान लेते हैं ये डाइजेस्टिव सिस्टम है, ये डाइजेस्टिव सिस्टम में क्या आता है? माउथ आता है। माउथ के अलावा इसोफेगस या फूड पाइप, इसोफेगस के बाद स्टमक, इंटेस्टाइन। तो ये जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, ये डाइजेस्टिव सिस्टम माउथ से, इसोफेगस क्या है, एक आर्गन है, स्टमक क्या है, आर्गन है, इंटेस्टाइन क्या है, आर्गन है। इन सभी आर्गन से मिल करके ये बना है डाइजेस्टिव सिस्टम। ठीक उसी तरह से जैसे इसको हम एक फिगर के जरिए आप लोगों को बता देते हैं थोड़ा।
ये क्या है? फूड पाइप है जिसे हम इसोफेगस कहते हैं। यह स्टमक है, ये इंटेस्टाइन है, ये सभी क्या है? माउथ है। ये सब आर्गन है। आर्गन, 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 आर्गन से पूरा मिलकर के बना है एक डाइजेस्टिव सिस्टम। ठीक उसी तरह से एक्सक्रीटरी सिस्टम है। अगर एक्सक्रीटरी सिस्टम, तो एक्सक्रीटरी सिस्टम में क्या होता है? किडनी होता है, यूरिटर होता है, यूरिनरी ब्लैडर होता है। तो ये सब आर्गन है, kidney organ, ureter organ, urinary bladder organ. तो ये सभी आर्गन से मिलकर के एक्सक्रीटरी सिस्टम यानी एक सिस्टम बना है, यानी आर्गन से मिल करके तब जा करके एक सिस्टम बनता है। तो जब organ system मिलेगा तब बनेगा इंडिविजुअल। हमारा जो बॉडी है यानी हम एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है और हमारा बॉडी डिफरेंट सिस्टम से मिलकर बना है, जैसे कि circulatory system, skeletal system, digestive system, nervous system. तो ये सभी सिस्टम से ही मिलकर हमारा बॉडी बना है। यानी organ system मिलते हैं जब organ system मिल करके तब बनाते हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म। तो लिविंग ऑर्गेनिज्म कैसे बनेगा? जब डिफरेंट organ system मिलेंगे। यानी कि हमारे बॉडी का जो स्मॉलेस्ट यूनिट है वह cell है। cell से मिलकर बनता है tissue, tissue से मिलकर बनता है आर्गन, आर्गन से मिलकर बनता है organ system, और organ system से मिलकर बनता है लिविंग ऑर्गेनिज्म। cell हमारे पूरे बॉडी में फैला होता है। tissue का मैंने एग्जांपल बताया, जैसे स्किन tissue, मसल tissue और बोन tissue. आर्गन का मैंने एग्जांपल बताया, जैसे हार्ट है, लंग है और हैंड है, लेग्स है, नोज, ईयर। organ system का मैंने एग्जांपल बताया, ये organ system जैसे digestive system, excretory system, और भी सिस्टम है। और इसके बाद लिविंग ऑर्गेनिज्म बन गए, जैसे इसमें कोई भी हो सकता है, ह्यूमन बींग्स होते हैं, हो सकते हैं, एनिमल हो सकते हैं और <clears throat> प्लांट्स हो सकते हैं। तो ह्यूमन बींग्स, एनिमल्स और प्लांट किससे मिलकर बने होते हैं? लिविंग ऑर्गेनिज्म। यानी ये लिविंग ऑर्गेनिज्म है, ये लिविंग ऑर्गेनिज्म किससे मिलकर बने हैं? डाई सिस्टम से, organ system से। organ system ऑर्गन से मिलकर बनता है और ऑर्गन tissue से मिलकर बनता है और tissue cell से बनता है। यानी हमारे पूरे बॉडी का, पूरे लिविंग बॉडी का जो स्मॉलेस्ट यूनिट है cell है। जिस तरह से हमारे बिल्डिंग का स्मॉलेस्ट यूनिट ब्रिक्स होता है, bricks is the building block of building block, bricks is the building block. So हमारे बॉडी का भी लिविंग जो स्मॉलेस्ट यूनिट है वह cell है। जैसे ब्रिक्स से मिलकर के वाल बनता है और वाल से मिलकर रूम बनता है, रूम से मिलकर बिल्डिंग बनता है, ठीक उसी तरह से cell से मिलकर tissue बनता है, tissue से मिलकर ऑर्गन बनता है, ऑर्गन से मिलकर organ system बनता है और organ system से मिलकर के लिविंग ऑर्गेनिज्म बन जाता है।